नमस्कार दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए वैशाक स्नान की एक बहुत सुन्दर कहानी लेकर आए हैं एक समय की बात है किसी नगर में एक राजा था जो बहुत दयावान धर्मात्मा और भगवान विश्नु का परम भक्त था वह हर वर्ष गंगा जी में वैशाक स्नान करता था एक समय जब वैशाक मास आया तब राजा ने निश्य किया कि मैं इस नगर का राजा हूँ मुझे पूर्ण अधिकार है कि मैं सबसे पहले गंगा जी में स्नान करूँ उसने सारे नगर में धिंडोरा पिटवा दिया कि गंगा जी में सबसे पहले वैश्नान करेगा और बाद में सब यदी कोई पुरुष उससे पहले स्नान करेगा तो वै उससे अपना आधा राज्य दे देगा और यदी कोई महिला उससे पहले स्नान करेगी तो वह उससे विवाह कर लेगा ऐसा कहकर राजा ने गंगा जी के घाट पर पहरा कड़ा करवा दिया पहरेदार सारी सारी रात गंगा जी पर पहरा देते और राजा सुबह सबसे पहले घाट पर आता और स्नान करता परंतु उसे घाट गीला मिलता था और पानी हिलता हुआ दिखता था राजा ने घाट पर पहरा कड़ा करा दिया परंतु रोज का यही नियम था क्योंकि घाट के किनारे पेड़ पर एक बंदरिया रहती थी जो रोज सुभह सबसे पहले गंगा जी में सनान करती थी अपने पिछले जन्म के कुकर्मों से उसे बंदरिया का जन्म मिला था और उसे अपना पिछला जन्म याद था वो भगवान विश्नु की भक्त थी इसलिए वैशाक सनान करती थी देखते ही देखते वैशाक मा समाप्त होने को आया एक दिन एक सिपाही ने बंदरिया को सनान करके निकलते हुए देख लिया और उसे पकर लिया राजा के आने पर उसे बताया कि यह आप से पहले यहां सनान करती है बंदरिया को देख राजा को आश्चर्य हुआ तब बंदरिया ने इनसान की भाषा में उसे सारी बात बता दी अब जैसे कि राजा ने प्रण लिया था उसने बंदरिया से शादी कर ली बंदरिया को यह पता था कि उसके वैशाक स्नान के फल स्वरूप वहरानी बनी है राजा ने बंदरिया के साथ अपना पती धर्म निभाया राजा की बहुत सी रानिया थी जो बंदरिया का मजाग बनाती थी देवयोग से बंदरिया को गर्ब ठहर गया धीरे धीरे नौ महिने का समय बीता और बच्चा होने का समय नस्दीक आ गया एक समय बंदरिया ने राजा से पूछा जब बच्चा होने को होगा तो मैं आपको कैसे बताऊंगी राजा ने बंदरिया के कमरे में एक घंटी लगवा दी और बोला जब तेरे दर्द हो तो तू यह घंटी बजा देना मैं आ जाओंगा जब बाकी राणियों ने घंटी देखी तो पूछने लगी यह घंटी क्यों लगवाई है तो बंदरिया ने सारी बात उन्हें बता दी राणिया हसने लगी और बोली जरा बजा कर तो देखो राजा जी आते हैं या नहीं बंदरिया ने घंटी बजा दी राजा दोड़ा दोड़ा वहां आया और पूछने लगा क्या हुआ दर्द हो रहा है बंदरिया बोली मैं तो देख रही थी कि आप आते हैं या नहीं यह सुनकर राजा को बहुत गुसा आया उसने गुसे में घंटी उतरवा दी एक दिन ब आखों पे पट्टी बांद कर लेट जा इससे तुझे दर्द नहीं होगा वे शाक मास के पुण्य के प्रभाव से बंदरिया ने एक बहुत सुन्दर पुत्र को जर्म दिया उसे देखते ही सभी राणिया चिड़ गई क्योंकि उनके कोई संतान नहीं थी वे सोचने लगी अब यह राजकुमार बनेगा और बंदरिया राजमाता बन जाएगी सभी राणियों ने एक योजना बनाई और बड़ी राणी बच्चे को कपड़े में धख कर बाहर ले गई दासी को बच्चे को देकर बोली इसे नदी में बहा दो ऐसा कहकर राणियों ने बंदरिया के पास एक पत्थर रख दिया जब राजा आया और पूछने लगा कि क्या हुआ है तब राणिया बोली इस बंदरिया ने पत्थर जना है पत्थर देखकर राजा ने सोचा जब बाकी राणियों को ही बच्चा नहीं हुआ तो इस बंदरिया को कैसे होगा उधर जब वह दासी बच्चे को नदी में बहाने लगी तो उससे ऐसा नहीं किया गया दासी ने देखा कि नदी के किनारे एक कुमार मिट्टी के बरतन बना रहा है दासी ने मिट्टी के बरतन में बच्चे को रख दिया और वहां से चली गई कुमार ने जब बच्चे के रोने की आवाज सुनी तो बच्चे को देख कर वह बहुत प्रसन्न हुआ क्यूकि उसके कोई संतान नहीं थी अब कुमार और कुमारिन उस बच्चे का प्यार से लालन पालन करने लगे वह जानते थे कि यह बच्चा किसी उच्च परिवार का है क्यूकि वह एक रेश्मी कपड़े में लिप्टा हुआ था देखते ही देखते वह लड़का बड़ा होने लगा एक दिन वह कुए के पास खेल रहा था सयोग वश वही दासी कुए के पास आई और अपनी सहेली से बात करने लगी बातों बातों में उसने बंदरिया के बेटा पैदा होने की सारी बात बताई और यह भी कहा कि उसने बच्चे को एक कुमहार के बरतन में रख दिया था लड़के ने सारी बात सुन ली और जाकर कुमहार को सारी बात बता दी यह सुनकर कुम्हार बोला इसका मतलब तुम राजा के पुत्र हो और बंदरिया तुम्हारी माता है परन्तु यदि हम यह बात राजा को कहेंगे तो रानिया हमें जूटा साबित कर देंगी तब वह बालक बोला आप मेरे लिए मिट्टी के हाथी घोडे बना दो बालक अपने मिट्टी के हाथी घोडे लेकर कुए के किनारे बैट गया जब दासियां पानी भरने आई तब वह बालक बोला मेरे हाथी घोडों को भी पानी पिला दो दासियां बोली मुर्क मिट्टी के हाती घोडे कभी पानी पीते हैं तो वह लड़का बोला यदि राजा यह मान सकता है कि बंदरिया के बच्चे की जग़ पत्थर पैदा हुआ है तो मिट्टी के हाती घोडे भी पानी पी सकते हैं दासियों ने यह बात जाकर राजा को बता दी यह सुनकर राजा को बहुत आश्चर्य हुआ, उसने बंदरिया से पूछा, तो वह बोली, मुझे कुछ नहीं पता, मेरी आखों पर पट्टी बंधी थी, राजा ने रानियों से पूछा, तो रानिया बोली, हमने पत्थर पैदा होते देखा है, राजा को रानियों की बात पर विश्वास हो गया, राजा ने कुमहार को और उसके बेटे को देश निकाला दे दिया, अब वह जंगल में अपनी जोपडी बना कर रहने लगे, एक दिन योजना बना कर वह लड़का, मिटी के घड़े में पानी भर कर, और पेड के नीचे आच जला कर, पीपल के पेड कर बैठ गया, कुछ ही देर में, जंगल में नगर की कुछ लड़कियां आई, और लकडी काटने लगी, थकान से उन्हें प्यास लगने लगी, उन्होंने पेड पर बैठे, उस लड़के को देखा तो उससे पानी मागने लगी, तो वह बोला, पानी के बदले तुम् के पीछे-पीछे चल दी। लड़के ने पीपल की और अग्नी के चकर लगाना शुरू कर दिया और फिर उन्हें पाणी पिला दिया। पाणी पीकर सभी लड़कियां अपने अपने घर चली गई। घर जाकर उन्होंें सारी बात अपने माता-पिता को बताई। सभी लोग एकटे होकर राज महल में पहुँचे वहां राजपुरोहिच जी को सारी बात बताई गई तो वह पूछने लगे पीपल के साथ क्या वहां अगनी भी थी तो लड़कियां बोली हाँ वहां अगनी भी थी राजपुरोहिच जी बोले इन सभी लड़कियों का विवा उस एक लड़के से हो गया है अब राजा सभी के साथ उस लड़के से मिलने जंगल में पहुचा और बोला तुमने इन सभी से विवा किया है लड़का बोला हाँ मैंने इन सभी से विवा किया है राजा बोला अब तुम्हें इन सभी को अपने साथ रखना होगा। लड़का बोला, मैं तो जंगल में यहां वहां गूंता हूँ, मेरे पास तो घर भी नहीं है, इन्हें कहा रखूंगा। तब राजा ने लड़के से कहा, तुम हमारे साथ नगर में चलो, मैं तुम्हारे लिए घर बनवाऊंगा, जहां तुम इनके साथ रह सकते हो। देखते ही देखते, उसका घर तयार हो गया, और उसकी सभी पत्नियों को एक-एक पुत्र रत्न प्राप्त हुआ। अब लड़के ने राजा को राणियों के साथ भोजन पर आमंत्रित किया, राजा सभी राणियों के साथ उसके घर गया, परंतु बंदरिया को नहीं ले गया, तब लड़के ने पूछा, आप अपनी सबसे छोटी राणी को अपने साथ क्यों नहीं लाए, राजा बोला, लड़के ने उसके पैर चुए और उसे पूजा में बिठाया अपनी सभी पत्नियों से कहा रानी मा का आदर करते हुए एक एक कर बच्चों को इनकी गोद में दो और इनसे आशिरवाद लो यह सब देखकर बाकी की रानिया चिड़ गई और राजा से बोली हमें बुलाकर य यह हमारा अपमान कर रहा है हम यहां नहीं रुकेंगे ऐसा कहकर सभी रानिया वहां से जाने लगी तभी वह लड़का बोला यह मुझे जन्व देने वाली मेरी मा है राजा बोला यह तुम क्या कह रहे हो तब लड़के ने रानियों की योजना की सारी बात राजा को बता कर दिया और बंदरिया रानी पुत्र बहूं और पोतों के साथ महल में सुख पूर्वक राज करने लगा हे भगवान विश्णू जैसी खृपा आपने उस बंदरिया पर करी वैसे ही इस कहानी को कहते सुनते और हुंकार भरते सब पर करना जै श्री हरी विश्णू